देवास के रसूलपुर बाईपास चौराहे पर तैनात पुलिस के बददिमाग बदमिजाज जवान के खिलाफ शिकायत। पूरा देश कोरोना महामारी से त्रस्त है। पुलिस प्रशासन लॉकडाउन का पालन कराने में दिन रात एक कर रहा है। प्रेस जगत में भी पुलिस की मुस्तैदी, कर्तव्य परायणता की प्रशंसा की जा रही है, लेकिन देवास में औद्योगिक थाना क्षेत्र अंतर्गत इंदौर रोड पर स्थित रसूलपुर बाईपास चौराहा पर बददिमाग बदमिजाज पुलिस के जवान तैनात है, जो असामाजिक तत्व की भांति कोविड की जांच करवाकर अपने नाते रिश्तेदारों की अंत्येष्टि करवाकर लौट प्रेस से जुड़े लोगों तक पर चंबल के लठैतों की तरह लाठी बरसा रहे हैं। रसूलपुर बाईपास पर प्रेस कार्ड दिखाने, इंदौर से कोविड की जांच कराकर आने का कहने के बावजूद वर्दी की आड़ में आवारा तत्व की भांति व्यवहार कर रहे जवानों का गुरुवार शाम सात बजे युवा पत्रकार धीरज सेन भी शिकार हुए। पत्रकार एवं समाज 26/11 के मुंबई हमले में आतंकवादी कसाब की गोलियों को अपने सीने में झेलने वाले हेड कांस्टेबल तुकाराम, दिल्ली के बाटला हाउस एनकाउंटर में शहीद अधिकारी मोहन शर्मा, संसद के हमले को नाकाम करने वाले पुलिस के जवानों को अपने हृदय में देवतुल्य बसाकर पूजता है। लेकिन देवास के रसूलपुर बाईपास चौराहे पर तैनात पुलिस के शेखी खोर जवान पुलिस की जनसेवा एवं शहीदी वाली छवि को धूल धूरित करते रहे हैं। यह बात सही है कि कोरोना काल में लॉकडाउन का पालन कराने में पुलिस को दिन रात एक करना पड़ रही है, लेकिन जिन असामाजिक आवारा किस्म के पुलिस की सेवा में घुस आए लठैत पुलिस जवानों को संयम अनुशासन का बोध नहीं है, उन्हें क्यों इस भयावह काल में ड्यूटी पर तैनात किया जा रहा है? पुलिस या शासन प्रशासन ही धैर्य संयम का परिचय नहीं दे रहा है। जनता भी भूखे मरते हुए, अस्पतालों में लुटते हुए, अपनों को खोते हुए, रोते बिलखते हुए धीरज रखे हुए है। देवास एवं मध्य प्रदेश पुलिस प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारी, जिला प्रशासन से लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान तक देवास में ड्यूटीरत नासमझ पुलिस के असामाजिक जवानों की बेजा भड़काने वाली हरकतों पर तत्परता से ध्यान देवे। इसी मांग को लेकर देवास के मीडिया कर्मियों ने पुलिस अधीक्षक कार्यालय जाकर ज्ञापन दिया व संबंधित जवान के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है।